नमस्कार मित्रों, छठ पर्व की हार्दिक बधाई। छठ पर्व के काफ़ी सारे प्रश्न हमारे पास आए, उन्हीं का उत्तर हम आपके लिए लेकर आए हैं। छठ माता का पर्व बिहार में मनाया जाता है। उसमें भारतवर्ष के सभी घाटों, नदियों, तालाबों की सफाई की जाती है। छठ का पर्व मंदिर में नहीं बल्कि घाटों के किनारे पर किया जाता है। तो एक डलिया लिया जाता है जिसे सूप भी बोला जाता है। उस नए सूप के अंदर मौसमी तरह तरह के फल, सब्जी, मीठे पकवान घर पर बनाकर रखे जाते हैं और सूर्य के उदय होते हुए और सूर्य के अस्त होते समय अर्घ दिया जाता है। यह पर्व और व्रत ज़्यादातर बच्चों की माताएँ करती हैं या बच्चों के पिता भी इस व्रत को कर सकते हैं। लेकिन कई बार देखा देखी कुंवारे बच्चे, लड़के और लड़कियों में भी इस व्रत को लेके काफ़ी उत्साह होता है, वह भी व्रत करना चाहते हैं और इसी उत्साह में वह इस छठ माता का व्रत भी करते हैं। तो लेकिन ये व्रत कुंवारे बच्चों को नहीं करना चाहिए। यह छठ जिनके बच्चे हैं उन्हें अपने बच्चों की दीर्घायु और उनकी तरक्की के लिए करना चाहिए। कई बार कुंवारे बच्चे इस व्रत को कर तो लेते हैं लेकिन इसको बाद में नहीं निभा पाते। वो पढ़ने के लिए बाहर जाते हैं या नौकरी के लिए बाहर चले जाते हैं तो बीच में ही व्रत को छोड़ना पड़ता है। तो इसीलिए कुंवारे बच्चों को इस व्रत को नहीं करना चाहिए। यह व्रत शादीशुदा लोग अपने बच्चों की दीर्घायु, उन्नति, तरक्की के लिए करते हैं। यह व्रत माताएं या उनके पिता भी कर सकते हैं, लेकिन कुंवारे बच्चों को इन व्रत को नहीं करना चाहिए। इसी प्रकार मित्रों, इसमें पहले दिन नहाए खाए किया जाता है, चतुर्थी वाले दिन, पंचमी वाले दिन शाम को नहाकर पूजा करने के बाद सात्विक भोजन ही लिया जाता है और तब व्रत शुरू हो जाता है। पूरी छठ के दिन पूरा दिन व्रत किया जाता है जिसमें निर्जला व्रत रहता है, कुछ भी नहीं खाया जाता। सप्तमी के दिन उगते सूर्य को अर्घ देने के बाद व्रत का पारण किया जाता है। ब्राह्मणों को दान देकर भोजन कराने के बाद व्रत का पारण होता है। इस प्रकार यह पर्व चतुर्थी से लेकर सप्तमी तक चलता है। इस प्रकार मित्रों, छठ माता का व्रत क्योंकि किया जाता है क्योंकि सूर्य की बहन है छठ माता, और बच्चों की जब छठी निकाली जाती है तो छठ माता के नाम की ही छठी होती है जिसमें बच्चों को काजल डाला जाता है, बच्चे के जन्म के छठे दिन यह पर्व किया जाता है। उसी माता से बच्चों की दीर्घायु, उन्नति, सफलता के लिए, कामना के लिए यह व्रत किया जाता है। तो मित्रों, यह व्रत शादीशुदा व्यक्तियों को अपने बच्चों की लंबी आयु, उन्नति, तरक्की के लिए, अपने पुत्र की आयु के लिए किया जाता है। कुंवारे बच्चों को यह व्रत नहीं करना चाहिए। अगर मित्रों आपको यह जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक एंड कमेंट भी करें। कमेंट बॉक्स में जय छठ माता अवश्य लिखें।